और एक बड़ी खबर इस वक्की देश्वर में पिट्रोल और डीजल दो रुपए सस्ता हो गया है महीं राजस्थान सरकार ने पिट्रोल और डीजल पर वेट दो प्रतिशत और घटा दिया पिट्रोल और डीजल के दाम दो रुपए कम हुए और ये घड़ी हुई दरें आज सुबह से लागू हो गई है देखे गटा है तो अच्छी बात है कि गटा हुआ है लेकिन मोधी जी ने हमारे लिए बहुत अच्छी बात है कि लगातार कुछ ना कुछ ऐसा करता जा रहे है और इतनी बड़ी बड़ी चीजे किये है तो पेट्रॉल की भी बात है अब पीछे सिलेंडर के भी सो रुपे महिला डे वाले दिन भी किये थे उन्होंने और बहुत खुशी की बात है रच्छा भी लग रहा है सरकार ने जो दो रुपे घटाई है बहुत अच्छी बात है और काफी राहत देश को मिलेगी और तेल के दामों में कटवती पर घ्री मंत्री अमित्शाने सोशिल मीडिया एक्स पर लिखा है देश बास्यों को राहत देते हुए प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी जी ने पिट्रोल और डीजल के खिमतों में दो रुपे प्रती लीटर की कटवती करने का निर्णाय लिया है मोदी जी के प्रयासों से देश में पिट्रोल के दामों में पिछले धाई वर्षों में लगभग 15 रुपए प्रति लीटर और डीजल के दामों में लगभग 17 रुपए प्रति लीटर की कमी आई है और इस निर्णाए के लिए मोदी जी का आभार व्यक्ट करता हूँ ग्री मंतरी अमित शाह का सोशल मीडिया के जरिये प्रधान मंतरी नरेदर मोदी को आभार और अब हम आपको बताते हैं कि दो रूपए कीमत घटने से अब पिट्रोल की कीमत प्रती लीटर कितनी हो जाये दरसल आप तस्वीरों में देखें दो रूपए सस्ता हुआ है दिल्ली में पहले 96 रूपए 62 पैसे था और अब 94 रूपए 62 पैसे हो गया है और दिल्ली में रादधानी में यह असर मुंबई में ही पहले 164 रूपए 31 पैसे था और अब घट करके 104 रूपए 21 पैसे मुंबई में रेट हो गया है खुलकता में पहले 166 रूपए 3 पैसे था और अब जबकि कीमत कम हुई 103 रूपए 94 पैसे खीमत और चिन्नई में पहले 102 रूपे 63 पैसे और अब पिट्रोल सस्ता हुआ तो 101 रूपे 18 पैसे चिन्नई में इसके कीमत है लखनौ में पहले 96 रूपे 54 पैसे प्रती लीटर मिल रहा था और अब 94 रूपे 65 पैसे प्रती लीटर पिट्रोल हो गया है नोईडा में पहले 96 रुपए 69 पैसे पिट्रोल था और अब 94 रुपए 66 पैसे पिट्रोल हो चुका है नोईडा में गुरुगराम की बात करें तो पहले 97 रुपए 18 पैसे क्रिमत थी और अब 94 रुपए 98 पैसे क्रिमत हो गई है दो रुपए घटने के बाद शिमला में पहले 97 रुपे 20 पैसे कीमत थी पिट्रोल की और अब 2 रुपे जब किसस्ता हुआ 95 रुपे 24 पैसे इसकी कीमत शिमला में हो गई है पटना पर नज़र डालें तो पहले 107 रुपे 69 पैसे प्रति लीटर पिट्रोल भिक रहा था पटना में और अब 105 रुपे 40 पैसे दो रुपे घटी तो राची में पिट्रोल की कीमत हो गई 99 रुपे 84 पैसे और अब पहले थी और अब हो गई है घट करके 97 रुपे 80 पैसे पहले राइपूल में पिट्रोल मिल रहा था 102 रुपए 56 पैसे प्रतिलीटर और अब घट करके 100 रुपए 49 पैसे हो गया राइपूल में पिट्रोल करें हुपाल में पहले 108 रुपए 75 पैसे में पिट्रोल मिल रहा था और अब 2 रुपए सस्ता हुआ तो 106 रुपए 38 पैसे हो गया है चंडीगड में पहले 96 रुपए 20 पैसे में पिट्रोल मिल रहा था अब दाम घटे तो 94 रुपए 24 पैसे कीमत हो गई है अम्रित सर में इसकी क्यमत पहले थी 98 रुपई 84 पैसे और अब घट करके 96 रुपई 80 पैसे हो गई है वहीं बिहार में आज नितीश सरकार के मंत्री मंडल का विस्तार हो सकता है मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने कैबिनेट विस्तार और सीट पटवारे पर कहा कि बहुत जल्द दोनों के बारे में पता भी चल जाएगा पहले कल होने था ये कैबिनेट विस्तार लेकिन अब आज ये विस्तार हो सकता है और नितीश कुमार ने कहा है कि बहुत जल सारी जानकारिया सारवजनिक हो जाएगी नितीश मंत्री मंडल का विस्तार एंडिये में आने के बाद अब इस तरह सी ये विस्तार दिखा जा रहा है जबकि लोगसबा चुनाओ अब बहत करीब है अनाउंस्मेंट कभी भी हो सकती है और अब हम आपको समझाते हैं कि जेडियू कोटे से कौन-कौन संभावित विधायक शपत ले सकते हैं और तस्वीरें अब आप देखिए ये हैं वो सम्भावित नाम अशोक चोधरी, रतनेश थगा, महश्वर हजारी, सुनील कुमार, लेसी सिंग, मदन सहनी, शीला मंडल और जयन्त राज के नाम जेडियू कोटे से सम्भावित नाम हैं जो इस मंत्री मंडल विस्तार में नि नितीश कुमार का मंत्री मंडल विस्तार तो बीजेपी के कोटे से आ सकते हैं मंगल पांडे, नितिन नवीन और प्रमोध कुमार, सूत्रों के हवाले से ये बड़ी ख़बार की आज हो सकता है विस्तार और इन नामों को मिल सकती है नितीश मंत्री मंडल में जगे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दक्षिन भारत से धुआधार प्रचार के शरवात आज करने वाले हैं प्रधानमंत्री तमिलनाड के कन्या कुमारी से प्रचार के शरवात करेंगे और प्रधान मंतरी उन्नीस माच तक करनाटक, केरल, तमिलनाड, आंधरपदेश और तिलंगाना का दौरा करने वाले हैं पीयम मोदी तलंगाना में रोड शो भी करेंगे और माना जा रहा है कि दक्षिन में अब चुनावी शंकनात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का इस जवर्दस्ट रैली के बाद और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब दक्षिन पर फोकस किया है एक बड़ी खबर इस वक्त की CAA पर केरल के सियम पेनराई विजियन ने कॉंग्रेस परती खामला किया है उन्होंने कहा है कि कॉंग्रेस और उसके राष्ट्री अध्यक्ष इस मामले पर पूरी तरह से चुप है वहीं उन्होंने कहा है कि CAA के मुद्दे पर हम ना जुकेंगे ना चुप रहेंगे केरल के सियम का ये बयान केंद्री ग्री मंत्री अमित्षा ने CAA का फिरोध करने वालों पर जम कर हमला बोला है साथी साथ अमित्शान ने विपक्षपर CAA को लेकर फ्रम ठैलाने तक कारोप लगाया है और उन्होंने साफ कहा कि किसी भी हाल में अब CAA धेश में वापस नहीं होगा मुसल्मानों पर इसलिए धार्मिक प्रतार नहीं हो सकती कि तीनों डेश घोसित इस्लामिक स्टेट कौन करेगा धार्मिक प्रतार ना कौन करेगा इसलाम के अनुयाईयों के साथ ये तीनों डेश घोसित इसलामिक स्टेट इनके नाम के अंदर है इनके समिधान में है CA का कानून कभी वापस नहीं जाएगा और भारत की नागरिक्ता सुनिश्चित करना यह भारत का विशा है भारत की संप्रभुदा का नेन है इसके साथ हम कोई कॉम्प्रोमाइस नहीं कर सकते ग्री मंतरी अमित शाह ने विपख्ष की पार्टियों की और से किये जा रहे सवाल और हमलों पर पलटवार किया है और हर आशंकाओं को निराधार बताया है झाल पर राहे जो थास युथर को भार्टियों Ps आशं जी даा